हेलो फ्रेंड्स, आप कैसे हैं? I hope कि बहुत बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Grid Tie Solar inverter के बारे में। आइए तो Grid Tie Solar inverter क्या होता है? Grid Tie Solar inverter, इसमें इनबिल्ट आपको जीरो एक्सपोर्ट फंक्शन आपको मिल जाता है, यानी कि आपके पास अगर नेट मीटरिंग नहीं है तो भी आप Grid Tie inverter से आप अपना solar प्लांट चला सकते हैं। आइए तो आज हम बात करने वाले हैं Eastman Company के Grid Tie Solar inverter के बारे में। चलिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं रेंज की। तो यहां पर आपको मिल जाता है तीन kilowatt single phase, पांच kilowatt single phase, पांच किलोवाट थ्री फेस में, दस किलोवाट थ्री फेस में और पंद्रह किलोवाट थ्री फेस में आपको inverter मिल जाते हैं। इसके साथ में ही बात करते हैं फीचर्स की। हाईएस्ट एमपीपीटी एफिशिएंसी है इसकी, यानी कि मैक्सिमम 98.5% तक की एफिशिएंसी आपको मिलने वाली है। लो डीसी स्टार्टअप वोल्टेज और साथ में ही DC overloading 30%, wide AC voltage range है और इनबिल्ट आपको एसपीडी मिल जाएगी, यानी कि सर्ज प्रोटेक्ट डिवाइस आपको यहां पर मिल जाएगा और टेम्परेचर प्रोटेक्शन मिल जाता है। Inbuilt zero export function, IP65। Next Eastman app for remote monitoring चौबीस इंटू सात। आप अपने मोबाइल पर दुनिया के किसी भी कोने से जहां पर नेटवर्क पहुंच रहे हैं वहां पर बैठे-बैठे आप अपने solar पावर प्लांट का रियल टाइम परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग कर सकते हैं। इसमें आप कई सारे फीचर्स को देख सकते हैं, power output, voltage, current, frequency, efficiency, temperature, energy production, यानी कि दिन में कितना बिजली जनरेट हो रहा है, मंथली जनरेट कितना हो रहा है और सालाना कितना जनरेट हो रहा है, वो सारे यूनिट आप इसमें देख सकते हैं। आप इसमें ऑपरेटिंग स्टेटस देख सकते हैं, यानी कि अभी आपका प्लांट ऑनलाइन है या फिर ऑफलाइन है। और इसके साथ में फॉल्ट डिटेक्शन, यानी कि कोई भी अगर फॉल्ट आ रहा है तो भी आप ऐप में देख लेंगे। इन्वायरमेंटल कंडीशंस देख सकते हैं, हिस्ट्रिकल डेटा देख सकते हैं, यानी कि लास्ट मंथ में आपका कितनी बिजली जनरेट हुआ है, लास्ट ईयर में कितना हुआ है, वो सारा सब कुछ आप इस ऐप पर देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है यहाँ पर टेक्निकल स्पेसिफिकेशन। तो यहाँ पर आपको पांच तरह के मॉडल आपको मिलने वाले हैं। फर्स्ट आपको मिलता है यहाँ पर तीन किलोवाट सिंगल फेस में वन एमपीपीटी के साथ मिलता है। सेकंड मिलता है आपको पांच किलोवाट का सिंगल फेस में टू एमपीपीटी के साथ में, और पांच किलोवाट का थ्री फेस में टू एमपीपीटी, और दस किलोवाट का थ्री फेस में टू एमपीपीटी और पंद्रह किलोवाट थ्री फेस में टू एमपीपीटी। अगर हम डीसी इनपुट पावर की बात करते हैं, यानी कि solar कितना लगा सकते हैं, तो तीन किलोवाट पर आप तीन पॉइंट नौ किलोवाट के solar लगा सकते हैं, पांच किलोवाट पर छह पॉइंट पांच किलोवाट के लगा सकते हैं, पांच किलोवाट थ्री फेस पर भी आप छह पॉइंट पांच किलोवाट के लगा सकते हैं, दस किलोवाट थ्री फेस पर आप तेरह किलोवाट solar लगा सकते हैं, पंद्रह किलोवाट थ्री फेस पर आप उन्नीस पॉइंट पांच किलोवाट solar लगा सकते हैं। मैक्सिमम डीसी इनपुट वोल्टेज की बात करते हैं तीन किलोवाट का 550, 5 किलोवाट का 550, 5 किलोवाट थ्री फेज में 1000 और 10 किलोवाट का 1000 है और 15 किलोवाट का 1000 है। एमपीपीटी वोल्टेज रेंज तो तीन किलोवाट लगा रहे हैं तो 70 से 500 वीडीसी। इसी के साथ में 5 किलोवाट 70 से 500, 5 किलोवाट थ्री फेज में 120 से 850 वीडीसी, 10 किलोवाट में 120 से 850 वीडीसी और 15 किलोवाट में 200 से 850 वीडीसी रहता है। इसी तरह आपको मैं यहाँ पर पूरी टेबल शो कर रहा हूं, तो आप यहाँ पर टेक्निकल स्पेसिफिकेशन समझ सकते हैं। ग्रिड टाई solar inverter की वारंटी यहां पर आपको तीन kilowatt, पांच किलोवाट, पांच किलोवाट थ्री फेस और 10 किलोवाट थ्री फेस और 15 किलोवाट थ्री फेस में आपको यहां पर 10 साल की वारंटी मिलने वाली है। दोस्तों अगर इन्वर्टर के खरीदने की बात करते हैं तो ये इन्वर्टर बहुत जल्द मार्केट में आपको डीलर के पास, डिस्ट्रीब्यूटर के पास, स्टॉकिस्ट के पास और साथ में ही ईस्टमैन की वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएंगे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ में ही इन्वर्टर के बारे में आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट करके बताइए। साथ में ही आपको कौन सा इन्वर्टर चाहिए आप हमें कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, साथ में ही आप कमेंट करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को हिट जरूर करें। मिलते हैं एक अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।